हलो जौकंव है वह एर्एक्षं इर्एक्षं यानि की निर्मान ठ्टीक है तो जब भी देखिए पहली तो इरेक्शन क्या होता है इरेक्शन कि जब क्ये स्वान अधिंदम निर्मान होता ने होता है Sug design document इसमें use किया जाते है किसके लिए frame बनाने के लिए Steel की जो frame है side पे वो बनाने के लिए इसे use किया जाता है ठीक है process क्या रहती है कि इसके अदर जो सारी processes आती है वो आती है lifting, placing components मतलब जो components रहते हैं उनको place करने के लिए positions पे उनकी ठीक है उनने connect करने के लिए ठीक है वैसे तो यह जो रहती है, जो steel frame जो रहती है, वो bolts जो रहते हैं, nut और bolts उनसे fix रहती है, पर sometimes क्या करते हैं, welding का भी use करते हैं, जो side weldings जो रहती हैं, इसका structure खड़ा करने के लिए उनका भी use किया जाता है, ठीक है, तो erection जो है, वो यहां से समझ आया होगा आपको, कि यह भी एक निर्मान का तरीका है, जिससे कि क्या हम जब construction करते हैं, तो ऐसी framework बने आ जाता है, जिससे कि हम सामान को ले जा सकें, उपर तक, उस पर lifting जो है, lifting जो है, वो कर सकें, सामान को उसकी position तक पहुँचा सकें, इस तरीके का, ठीक है, तो यह क्या है, एक steel का framework रहता है, जो कि हम किसके लिए use करते हैं, अपने work को safe रखने के लिए use करते हैं, हम ठीक से work कर पाएं, safely work कर पाएं, उनके लिए हम इसे use करते हैं, देखिए, इस तरीके का रहता है erection, इस पे हमने क्या किया, हमारे देखिए, पूरा steel का एक frame बना हुआ है, जो surface है, उससे उचा उसका platform है, letters यह जो यह दे रखे हैं, यह देखिए, यहां से सारी चीज़े, pillars वगेरा से दे रखे हुए हैं, stairs दे रखी हुई है, कि आप उपर जा सके, नीचे आ सके, इन सब के लिए, ठीक है, तो यह क्या है, क्यों करा है है, हमने यह planning क्यों की जाती है, यह part of planning है, यह method है किभी काम करने का, जिसका purpose क्या है, safe system of work, ठीक है, safe system of work हम करेंगे, तो यह हम, जो erection है, उसको हम use करेंगे, ठीक है, बाकि हम और क्या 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 कर सकते हैं, सुपर विजनिंग कर सकते हैं, हम इससे अपने जो काम हैं, उनको easily कर सकते हैं, हम जादा तकलीफ नहीं होगी किसी काम को करन के लिए, हम और भी चीज़े चेक कर सकते हैं, जैसे कि, जब हम visual inspection कर रहे हैं, cranes का, तो हम इसको use करके, इस platform को use करके भी work कर सकते हैं, यह सारी चीज़े हैं, तो यह totally हमारे लिए बहुत beneficial हैं, क्योंकि, क्योंकि यह क्या है, एक हम जो permanent temporary ऐसा platform तयार कर रहे हैं, जिससे हम next जो हमारे work हैं, वो हम कर सके हैं, एक हम, मतलब, temporary, permanently रहता है, मतलब, हम उसको कस देते हैं, बोल्ट वगेरा लगा के, उसको हम कर देते हैं, ठीक, उसको fix कर लेते हैं, हमें जितना काम उसमें करना है, हम easily कर सकते हैं, ऐसा भी नहीं है, कि वो unstrong हो, थोड़ा सा, कि मतलब, हम इस पर जादा चीजे नहीं लेके जा सकते हैं, या कुछ भी, ऐसा नहीं है, इसमें, पर हाँ, यह है, कि हम जो भी work कर रहे हैं, वो हम safely कर पाए, इसलिए इसे use किया जाता है, पर ऐसा नहीं है, कि आप इस पर work कर रहे हैं, तो आप इन पीपीज वेर ना करें, और यह सारी इसके से आप इसको use में ले सकते हैं, ठीक है, तो आप क्या है, इससे अपना work easy बना सकते हैं, वोने वाले काम भी ठीक से हो पाएंगे, ठीक है, तो इस तरीके से यह रहता है, अब देखिए, इसमें हम जब भी इसे बनाते हैं, जब भी हम इसको use कर रहे होते हैं, तो चल रहा है वो किस तरीकी से चल रहा है हम नारग वकाम जो है वो सेफली हो ठीक है यह सारी चीज़े चक करने के लिए ताकि हमारे जो भी एक्सिडेंट्स है वो ना हो प्याएं और प्लास ठीक है इसलिए हम यह जो भी बनाते हैं यह जो प्लेटफॉर्म जो है एरक्षन जो करते हैं स्टील फ्रेमवर्क से वो यही इसी के लिए में होता है कि हमारे जो भी वर्ट चल रहा है वो सेफली हो पाए ठीक है तो यह इरक्षन के बारे में आज मैंने आपको बताया कंस्ट्रक्शन सेफ्टी का यह टॉपिक है इसमें आपको देखिए जादा कुछ तो नहीं पर यह एक जैसे सेफ्ट्टे शेफ्टी का टॉपिक है तो आपको कंस्ट्रक्शन पर होने वाले चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए fuckin क्या होता है क्यूं हम यूज कर रहे हैं है ना इससे हमारे सेफ्टी से क्या रिलेशन old का तियक है अगर इसम्स टॉपिक का तो safety से इसका क्या relation है ये सारी चीज़े हमें पता होना जरूरी है ठीक है तो आपको पता लगा होगा कि एरक्षन पे हमें कैसे work करना है बाकि देखिए काम गोई भी हो हमें पीपीज तो वेर करनी है हमेशा परसनल प्रोटक्टिव एक्यूपमेंट हमेशा वेर करने हैं ताक कि ये मैंने आज अब को construction safety से topic बताया एरक्षन सो थेंक यू